नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, कब्ज, मस्सा, भगंदर, नासूर और बवासीर को जड़ से मिटाने का घरेलू उपाय। इस उपाय से जीवन में कभी नहीं जूझना पड़ेगा ऐसी बीमारियों से आपको, अगर आपने ख्याल रख लिया इन बातों का तो। अनियमितताओं की वजह से ये जटिल रोग उत्पन्न होते हैं। आज के महंगाई के युग में और भौतिक साधनों की वजह से मनुष्य पैसा कमाने की जुगाड़ में अपने शरीर का ध्यान नहीं रख पाता है। बासी तला हुआ और फटाफट तैयार होने वाला भोजन खाना, सुबह व्यायाम, घूमना, ऐसी बातों के लिए तो वक्त ही नहीं मिलता है। पीठ भर कमाने के लिए महानगरों में लोग बस रेल से डेढ़ से दो घंटे की दूरी तय कर अपने कार्यस्थल पर पहुंच जाते हैं। फलस्वरूप शुरुआत में कब्ज और बाद में मल सूख जाने पर मस्सा, भगंदर, नासूर, बवासीर इस प्रकार के रोगों से ग्रसित हो जाते हैं। यह गुदा मार्ग की बीमारी है। इस रोग के होने का मुख्य कारण कब्ज होता है। अधिक मिर्च मसाले एवं बाहर के भोजन का सेवन करने के कारण पेट में कब्ज उत्पन्न होने लगती है, जो मल को अधिक शुष्क एवं कठोर करती है। इससे मल करते समय अधिक जोर लगाना पड़ता है और अर्श यानी कि बवासीर रोग हो जाता है। यह कई प्रकार की होती है, जिनमें से दो मुख्य हैं, खूनी बवासीर और वादी बवासीर। यदि मल के साथ खून बूंद बूंद करके आए तो उसे खूनी बवासीर कहते हैं। यदि मल द्वार पर अथवा मल द्वार में सूजन मटर या अंगूर के दाने के समान हो और उससे मल के साथ खून न आए तो उसे वादी बवासीर कहते हैं। अर्श यानी कि बवासीर रोग में मल द्वार पर मनसाकुर मस्से निकल आते हैं और उनमें शोथ यानी कि सूजन और जलन होने पर रोगी को अधिक पीड़ा होती है। रोगी को कहीं बैठने उठने पर मस्से में तेज दर्द होता है। बवासीर की चिकित्सा देर से करने पर मस्से पककर फूट जाते हैं और उनमें से खून, पीव इत्यादि निकलने लगता है। रोगों के प्रकार जान लेते हैं। बवासीर के अर्श यानी कि बवासीर छह प्रकार का होता है। पित्तार्श, कफार्श, वातार्श, सन्निपातार्श, संसार्गर्श और रक्तार्श यानी कि खूनी बवासीर। अब जानते हैं कफार्श के बारे में। कफार्श बवासीर में मस्से काफी गहरे होते हैं। इन मस्सों में थोड़ी पीड़ा, चिकनाहट, गोलाई, कफयुक्त पीव तथा खुजली होती है। इस रोग के होने पर पतले पानी के समान दस्त होते हैं। इस रोग में त्वचा, नाखून तथा आंखें पीली पड़ जाती हैं। वातजन्य बवासीर। वातजन्य अर्श यानी कि बवासीर में गुदा में ठंडे, चिपचिपे, मुरझाए हुए काले लाल रंग के मस्से तथा कुछ कड़े और अलग प्रकार के मस्से निकल आते हैं। इसका इलाज न करने से गुल्म, प्लीहा इत्यादि बीमारियां हो जाती हैं।
पितार्श। पितार्श बवासीर रोग में मस्सों के मुख नीले, पीले, काले तथा लाल रंग के होते हैं। इन मस्सों से कच्चे सड़े अन्न की दुर्गंध आती रहती है और मस्से से पतला खून निकलता रहता है। इस प्रकार के मस्से गर्म होते हैं। पितार्श यानी कि अर्श बवासीर में पतला नीला लाल रंग का दस्त यानी कि पैखाना होता है। इसके अलावा सन्निपात। सन्निपात अर्श यानी कि बवासीर, इस प्रकार के बवासीर में वातार्श, पितार्श तथा कफार्श के मिले जुले लक्षण पाए जाते हैं। और खूनी बवासीर में, खूनी बवासीर में मस्से चिरमिठी या मूंग के आकार के होते हैं। मस्सों का रंग लाल होता है, गाढ़ा या कठोर मल होने के कारण मस्से छिल जाते हैं। इन मस्सों से अधिक दूषित खून निकलता है, जिसके कारण पेट से निकलने वाली हवा रुक जाती है। बवासीर या अर्श होने के आप कारणों को जान लेते हैं, क्योंकि हम अगर कारणों को नहीं जानेंगे तो किसी भी रोग का इलाज नहीं कर पाएंगे, बहुत मुश्किल हो जाएगी। कारणों को जानना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि मान लीजिए आपने दवा करके किसी बीमारी को ठीक तो कर लिया, लेकिन क्या आप जानते हैं कि अगर उसके लिए जो कारण है उसको नहीं ठीक करेंगे तो आपको पुनः वो रोग हो जाएगा। जी हाँ, कुछ न कुछ तो हमारे खान पान में या फिर हमारी जीवन शैली में गड़बड़ी आई जिसकी वजह से वो रोग हमें हुआ। तो सबसे पहले ज़रूरी है कि लक्षणों को जानें, इसके बाद रोग को पहचानने के बाद ये जानें कि कारण क्या है उसके, ताकि उसको ठीक कर लें, ताकि वो रोग आपको पुनः ना हो। तो आइए जानते हैं इसके कारणों को। अर्श रोग यानी कि बवासीर की उत्पत्ति कब्ज के कारण होती है। जब कोई अधिक तेल मिर्च से बने तथा मसाले अधिक खाते हैं यानी कि चटपटे पदार्थों का सेवन करते हैं तो उनकी पाचन क्रिया खराब हो जाती है, जिसके कारण उन्हें बवासीर होता है। पाचन क्रिया खराब होने के कारण पेट में कब्ज बनती है, जो पेट में सूखेपन की स्थिति उत्पन्न कर मल को अधिक सूखा कर देती है। मल अधिक कठोर हो जाने पर मल करते समय अधिक जोर लगाना पड़ता है। अधिक जोर लगाने से मल द्वार के भीतर की त्वचा छिल जाती है, जिसके कारण मल द्वार के भीतर जख्म या मस्से बन जाते हैं, खून निकलने लगता है। अर्श रोग यानी कि बवासीर में आहार की लापरवाही तथा चिकित्सा में अधिक देरी के कारण यह अधिक फैल जाता है, इसीलिए सही समय पर चिकित्सा करानी जरूरी है। बवासीर या अर्श होने के लक्षणों को जानें। अर्श रोग के होने पर मल द्वार के बाहर की ओर मांसाकुर यानी कि मस्से निकल जाते हैं। मांसाकुर से खून और शौच के साथ खून पतली रेखा के रूप में निकलता है। रोगी को चलने फिरने में परेशानी होती है, पांव लड़खड़ाने लगता है, नेत्रों के सामने अंधेरा छाने लगता है तथा सिर में चक्कर आने लगता है इत्यादि, ये सब इसके लक्षण हैं। इस रोग के होने पर स्मरण शक्ति खत्म होने लगती है। मस्सा, भगंदर, नासूर, बवासीर और कब्ज का चमत्कारिक gharelu upay अब जान लेते हैं। जी हाँ, कब्ज, मस्सा, भगंदर, नासूर और बवासीर के लिए हम आपको बता रहे हैं कुछ एक औषधियाँ जिन्हें बाजार में आप पंसारी की दुकान से ले सकते हैं। जी हाँ, आवश्यक इलेवन औषधियों के बारे में जान लीजिए। नागकेशर, बिल्वपत्र, बिलफल, चित्रकमूल, हरड़, काली मिर्च, सौंठ, कुटज, सूरन, च्वै, कंजली, आप इन सभी ग्यारह औषधियों को ले आएं और सभी को बराबर मात्रा में मिलाकर घर पर ही कूटकर बारीक पीस लें और प्रतिदिन एक ग्राम तीन बार स्वच्छ जल के साथ सेवन करें। इस चमत्कारी औषधि के नियमित सेवन से आपको जीवन में दोबारा मस्सा, भगंदर, नासूर, बवासीर और कब्ज जैसी बीमारी से जूझना नहीं पड़ेगा। हाँ, एक चीज़ का ध्यान रखें, एक तो सुबह खाली पेट आप इसका सेवन करें और एक रात को खाना खाने के बाद सेवन करके सो जाएं। ध्यान रखें, ये बहुत ही कारगर औषधि है। और आगे से ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा तली हुई चीज़ें, मसालेदार चीज़ों का सेवन ना करें तो अच्छा होगा आपके स्वास्थ्य के लिए। ये थी आज की आप सभी के लिए जानकारी हमारी। अगले एपिसोड में जब जुड़ेंगे आप सभी से तो एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी होगी आप सभी के लिए। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।